Hello friends, welcome to my channel cook with Juli. आलू का चिप्स बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के आलू। सबसे पहले हम आलू का छिलका को बाहर निकाल लेंगे। आप भी एक छिलनी की मदद से इसे अच्छे से छील लें। ये बहुत ही आसान रेसिपी है फ्रेंड्स, आप कभी भी इसे घर पर आसानी से बना करके खा सकते हैं। और मैंने यहाँ पे आलू को छील लिया है बहुत ही अच्छी तरह से। यहाँ पे आलू को छीलने के बाद आप एक बाउल में पानी ले लें और चिप्सर की मदद से आप इसे चिप्स को कट कर लें। एक बात का ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कि जब भी आप चिप्स को काटते हैं तो इसे पानी में काटें। इससे क्या होता है फ्रेंड्स कि ये काला नहीं पड़ता है। अगर यदि हम इसे पानी में नहीं काटेंगे तो ये काला पड़ जाएगा। इसीलिए मैंने भी इसे पानी में तीनों आलू को अच्छी तरह से कट कर लिया है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेप की ओर। और, मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में पानी को गर्म कर लिया है और जब आप देखें कि पानी में उबाल आने लगा है तब सारे कटे हुए चिप्स को इसमें डाल करके तीन से चार मिनट तक उबालेंगे। बहुत ज़्यादा देर नहीं उबालना है फ्रेंड्स। अगर यदि आप ज़्यादा देर उबालते हैं तो हमारा आलू पक जाएगा और ये टूटने लगेगा, इसीलिए हम ज़्यादा देर तक नहीं उबालेंगे। और अब ये हमारा उबल चुका है आलू, तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखें फ्रेंड्स कि जब भी आप इसे बाहर निकालते हैं तो किसी कपड़े पर या तो टिश्यू पेपर पे रखें ताकि इसका सारा मॉइस्चर बाहर आ जाएगा। मैंने यहाँ पे एक प्लेट पे कपड़ा बिछा दिया है ताकि इसका मॉइस्चर सारा बाहर आ जाएगा। अब हम सारे चिप्स को बाहर निकाल लेंगे और इसका मॉइस्चर को कुछ देर तक बाहर आने देंगे। तब तक हमारा तेल गर्म होगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सारे चिप्स को अच्छे से बिछा करके रखा है ताकि इसका मॉइस्चर जो है सारा बाहर आ जाएगा। और एक बात का ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कि हमारा तेल जो है वो ज़्यादा गर्म होना चाहिए। अगर यदि हल्का गर्म में आप दे देते हैं चिप्स को तो वो कुरकुरे नहीं बनेगा बल्कि मुलायम रह जाएगा। इसीलिए हम तेल को पहले बहुत ही अच्छी तरह से गर्म कर लिए हैं। आप देख सकते हैं जैसे ही हम इसमें चिप्स को डाल रहे हैं तो हमारा तेल में बहुत ही बढ़िया सा उबाल आ रहा है। ये रेसिपी बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, आप इसे कभी भी बना करके खा सकते हैं। आप देख सकते हैं मेरा चिप्स जो है ये बीच में से फूल रहा है। ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनने वाला है फ्रेंड्स। आपको मैं एक चिप्स उठा करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं ये बीच में से फूल गया है, अगर यदि आप देख पा रहे होंगे तो।
और हम इसे हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। आप इसे जितना अच्छा से फ्राई करेंगे उतना ही ज़्यादा ये कुरकुरे बनेगा। और मेरा चिप्स जो है ये पीला कलर का दिख रहा है, इसका कारण यही है कि हम इसे सरसों तेल में फ्राई कर रहे हैं। और आप देख सकते हैं हमारा चिप्स का कलर भी चेंज हो रहा है। तो आप इसे हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करें फ्रेंड्स, और उसके बाद ही आप इसे बाहर निकालें। और मेरा चिप्स जो है ये फ्राई हो चुका है, तो हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। बहुत ही कुरकुरे बना है फ्रेंड्स। हम आपको इसका आवाज़ भी सुनाएंगे। मैंने यहाँ पे सारे चिप्स को बाहर निकाल लिया है। अब हम आपको इसका आवाज़ सुनाते हैं फ्रेंड्स। आपने आवाज़ सुन करके अंदाज़ा तो लगा ही लिया होगा कि ये कितना ज़्यादा कुरकुरे बना है। हम आपको एक तोड़ करके भी दिखाते हैं। ये बिल्कुल आपको पैकेट वाली lays के तरह खाने में लगेगा फ्रेंड्स। आप इसे और एक देख सकते हैं, मैं इसे तोड़ रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा बना है फ्रेंड्स। और हम इसमें हल्का सा नमक डालेंगे और इसमें थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। और अब आप इसे मिक्स करके खा सकते हैं। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर यदि आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी के साथ ये वीडियो शेयर करें। लाइक करना ना भूलें। Thank you friends.